Hello my beautiful souls, welcome back to my channel Tarot with Shivi 888। Guys, reading को स्टार्ट करने से पहले लाइक बटन को प्रेस कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। गाइस, एक जनरल रीडिंग है तो हो सकता है सभी के साथ रेजोनेट हो, हो सकता है ना हो, तो आप इस रीडिंग को पॉजिटिव वे में लीजिएगा। जितना आपसे रेजोनेट हो उसे रखिए, बाकी को इग्नोर कीजिए। और गाइस, ये एक टाइमलेस रीडिंग है तो जब भी आप इस रीडिंग तक पहुंचेंगे तभी आपसे रेजोनेट करेगी। और ये रीडिंग सभी ज़ोडिएक साइन के लिए, तो आपका जो भी ज़ोडिएक साइन हो ये रीडिंग आपसे मैच जरूर करेगी। गाइज, हम देखेंगे आपके और आपके पार्टनर्स की Current feelings, ठीक है। सो, हम करते हैं स्टार्ट आपकी रीडिंग को, देखते हैं क्या निकल कर आता है। जो भी निकल कर आएगा वो मैं आपको बताऊंगी, ठीक है। आप में से लोटस किसको पसंद है गाइस? किसी को लोटस पसंद है? ठीक है, लोटस है यहाँ पर, तो हो सकता है आप लोगों में से बहुत लोग को पसंद हो, या फिर ऐसा हो सकता है कि आप किसी ऐसी जगह, ऐसी प्लेस पर रहते हो जहाँ आपके आसपास कोई तालाब है जहाँ पर लोटस रहते हैं। आज के दिन में आपके पार्टनर्स किसी से बात करते हुए दिखाई दे रहे हैं गाइस। यहाँ पर दो लोग हैं, ठीक है, दूसरा इंसान जो कोई भी है उससे आपके पार्टनर्स बात करते हुए दिखाई दे रहे हैं। और गाइस, ऐसा लग रहा है मुझे कि ये जो भी पार्टनर आपके हैं, इनके साथ जो भी पर्सन है, ठीक है, उसने आपके बारे में कुछ आपके पार्टनर्स से ऐसा बोला, ठीक है, जो आपके पार्टनर्स को नहीं हुआ बर्दाश्त, चाहे ये लड़का हो या लड़की, ठीक है, कुछ तो भी ऐसा उन्होंने बोल दिया जो आपके पार्टनर से सहन नहीं हुआ। सो कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि आपके पार्टनर्स ने किसी ऐसे पर्सन से, किसी ऐसे क्लोज फ्रेंड से आज अपना रिश्ता तोड़ लिया जो आ, काफी ज्यादा क्लोज आपके पार्टनर के हो सकता है। काफी बर्डन मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। ऐसा लग रहा है कि काफी किसी के सर के ऊपर काफी सारा बोझ रखा हुआ हो, ठीक है। सो ये एनर्जीज आपकी भी हो सकती हैं और आपके पार्टनर्स की भी हो सकती हैं, क्योंकि हम आपकी एनर्जीज को भी ले रहे हैं यहाँ पे। सो ऐसा लग रहा है कि कोई काफी ज्यादा बर्डन में है, ठीक है, काफी ज्यादा जिम्मेदारियां आपके ऊपर या आपके पार्टनर्स के ऊपर हो सकती हैं।
आपकी एनर्जीज काफी पॉजिटिव हैं गाइस, काफी ज्यादा पॉजिटिव एनर्जीज मुझे आपकी दिखाई दे रही हैं। लिटरली ऐसा दिखाई दे रहा है कि गाइस आप लोग इस टाइम पीरियड में आ, काफी सारे नए लोगों को अट्रैक्ट कर रहे हो। बेसिकली ये एनर्जीज मुझे आपकी दिखाई दे रही हैं कि आप लोग इस टाइम पीरियड में काफी न्यू नए लोगों को अट्रैक्ट कर रहे हो। तो आप लोगों के अराउंड गाइस ऐसे लोग आ रहे होंगे इस टाइम जो जिनसे you know मतलब एक होता है ना कि आप खड़े हो तो आपको आके सामने से लोग अप्रोच कर रहे हैं, बात कर रहे हैं। कुछ ऐसे पुराने फ्रेंड्स जिनसे आपकी बनती भी नहीं थी वो भी आपसे अच्छे से बात कर रहे हैं। सो ये कहीं ना कहीं हो रहा है आपकी पॉजिटिविटी की वजह से। आपके जो आपके ऑरा में पॉजिटिविटी है, उस ऑरा, वो आपका जो ऑरा है वो लोगों को कहीं ना कहीं अट्रैक्ट कर रहा है। आपकी बन रही होगी गाइस इस टाइम, मतलब जो जो भी न्यू लोग आपसे ऐड हो रहे हैं, नए लोग आपसे ऐड हो रहे हैं, ठीक है, उनसे आप अच्छा खासा कम्युनिकेशन कर पा रहे होगे राइट now. मतलब आपको ऐसा फील नहीं हो रहा होगा कि ये मेरे टाइप का नहीं है या इससे मेरी बन नहीं सकती। यहाँ पर गाइस हार्ट बना हुआ है और गाइस यहाँ पर ट्रायो दिखाई दे रहा। सो, कहीं ना कहीं ये दोनों चीजें मिलकर मुझे ऐसा दिखा रही कि आप लोगों में ट्रायो है। मतलब आप लोग में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो ट्रायो में है। ट्रायो मीन्स एक तरफ आप हैं, एक तरफ आपके पार्टनर्स हैं और एक पर्सन कोई और भी है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर दिल भी बना हुआ है। सो ऐसा दिखाई दे रहा है कि आप लोगों का और आपके पार्टनर्स का दिल सिर्फ आप दोनों के लिए ही धड़कता है। ऐसा लग रहा है गाइस कि आपके अंदर की जो भी सफाई हुई है ना, उसने आपके अंदर इतनी लाइट क्रिएट की है ना कि उस लाइट से अब आप शाइन कर रहे हो। शाइन करते हुए मुझे आप दिखाई दे रहे हो। और ऐसा लग रहा है गाइस कि इसी लाइट से अट्रैक्ट आपके पार्टनर्स हो रहे हैं और आपकी तरफ खिंच रहे हैं। इस समय आपके पार्टनर्स, अगर आप, ठीक है, काफी ज्यादा पॉजिटिव हो, सो आपके पार्टनर्स मजबूर हो रहे हैं पॉजिटिविटी की तरफ मूव करने के लिए। इनकी लाइफ से ऑटोमेटिक नेगेटिविटी रिमूव हो रही है, ऑटोमेटिकली नेगेटिविटी रिमूव हो रही है। आज की रीडिंग में गाइस सोलमेट्स की वाइब्स आ रही हैं। सीरियसली आज की रीडिंग में मुझे सोलमेट्स की वाइब्स आ रही हैं। सो ऐसा लग रहा है कि आप लोग सोलमेट्स हो गाइस।
ऐसा मैं बोलूँगी इस टाइम जो आपके दिल में चल रहा है अपने पार्टनर्स को लेकर, वही आपके पार्टनर्स के दिल में चल रहा है आपको लेकर। सो, इस समय की जो भी एनर्जीज आज की आपके पार्टनर्स की हैं वो ऐसी हैं कि जो आप सोच रहे हो वही वह भी सोच रहे हैं, ठीक है। अगर आप काफी ज्यादा लविंग हो तो आपके पार्टनर्स भी लविंग हैं। आप करियर ओरिएंटेड हो तो आपके पार्टनर्स भी करियर ओरिएंटेड हैं। पास्ट में बोलूं तो गाइस कि आपके पार्टनर्स ने काफी सारे लोगों को खुश करने के लिए, इनफैक्ट काफी सारे लोग नहीं, सबको ही खुश करने के लिए आपको कॉर्नर किया था, आपको साइड कर दिया था या आपकी इंपॉर्टेंस को नहीं समझा था। इन्होंने ऐसा सोच लिया था कि आपके बिना चल जाएगी लेकिन और लोगों के बिना नहीं चलेगी। बट गाइस अभी जो सिचुएशन मैं आपके पार्टनर्स की देख पा रही हूँ, इन्हें ऐसा लग रहा है कि सबके बिना चल जाएगी लेकिन आपके बिना नहीं चल पाएगी। <laughs> बिल्कुल रिवर्स में आपके पार्टनर्स की फीलिंग्स हैं इस टाइम। अब इन्हें ऐसा लग रहा है कि सबके बिना चल जाएगी बट आपके बिना नहीं चल पाएगी। आ, एक लाइन मुझे इस टाइम याद आ रही है कि इंसान की कीमत उसे खो देने के बाद ही पता चलती है। सो, वैसा ही कुछ सिनेरियो है इस टाइम आप लोगों के पार्टनर्स के साथ। आज के दिन में गाइस लेकिन इनकी कोई भी हैवी एनर्जी मुझे नहीं दिखाई दे रही, ठीक है। मतलब ये इनको है तो रिग्रेट, बट काफी इतना ज्यादा हैवीनेस नहीं है आज की एनर्जी में। आपके पार्टनर्स ने आपके साथ पास्ट में कुछ जबरदस्त ऐसा बिहेवियर कर दिया है जिसके बाद वो खुद ही अपने आप को रोकते हैं आप, आपकी तरफ आने के लिए, ठीक है। उन्हें ऐसा लगता है कि यहाँ से माफी अब नहीं मिलेगी, ठीक है गाइस। आपके पार्टनर्स ऐसा सोचते हैं कि यहाँ से माफी अब नहीं मिलेगी। उनको ऐसा लगता है कि आप चेंज हो गए हो और अब आप माफ नहीं करोगे। आपके पार्टनर्स को काफी मुश्किल लग रहा है, जहां आप पहले काफी ज्यादा इजी थे अपने पार्टनर्स के लिए, वहीं पर आज आप अपने पार्टनर्स के लिए काफी ज्यादा मुश्किल हो गए हो। मतलब अब ऐसा ऐसा हो गया है गाइस कि इनको ऐसा लग रहा है कि बहुत एफर्ट्स लगाने पड़ेंगे तब आप तक पहुंच पाएंगे, ठीक है। इनको ऐसा लगता है कि अब आप शायद इजीली माफ भी ना करो इनको। गाइस जितने लोग पूरी तरीके से खामोश हैं, ठीक है, जितने लोग काफी टाइम से सिर्फ अपने ऊपर काम कर रहे हैं और पूरी तरीके से खामोश हैं, इन्होंने खामोशी को बना लिया था, बरकरार कर लिया था, काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिविटी में रहने लगे थे। उन्होंने सोच लिया था कि अब जो डिवाइन करेंगे वही होगा। उनके पार्टनर्स की एनर्जीज अगर मैं यहाँ पर बताऊं तो ये उन्हीं के पार्टनर्स की एनर्जीज हैं ये जो निकल कर आ रही हैं, क्योंकि आपके पार्टनर्स आपके इस ज़बरदस्त पॉजिटिव एनर्जी की वजह से खुद को मतलब ऐसा महसूस कर रहा है, वो जो तड़प वाली महसूस, तड़प वाली फीलिंग होती है ना गाइस, कुछ वैसा महसूस कर रहा है इस टाइम। अब आपके पार्टनर्स को आपके आगे मनी भी कुछ नहीं लग रहा, जो इनका रहता था ना कि पहले करियर फिर आप, पहले फैमिली फिर आप, ठीक है। बहुत सारे लोग के पार्टनर्स की feelings day by day change हो रही है गाइस। यहाँ पर जो फीलिंग्स निकल कर आती है, मैं हर हर दिन ही रीडिंग करती हूँ candle wax, और हर दिन थोड़ा थोड़ा चेंज मुझे दिखाई देता है। सो कभी किसी के लिए मैसेजेस होते हैं, कभी किसी के लिए मैसेजेस होते हैं, ठीक है। बट रियूनियन तो होगा गाइस, सबका ही होगा, आज नहीं तो कल होगा, ठीक है। जिस जिस हिसाब से आपका इनर वर्क चल रहा होगा उसी हिसाब से आप अपने रियूनियन की डेट भी तय कर सकते हैं, क्योंकि मैं यहाँ पर ये बोलूंगी कि uh, मुझे रियूनियन की वाइब्स इस वाली रीडिंग में दिखाई दे रही है, ठीक है। इस वाली रीडिंग में मुझे रियूनियन की वाइब्स दिखाई दे रही हैं। गाइज मैं बोलना चाहूंगी जिन्होंने भी कल लिखा था रीडिंग में कि मैम हमें कॉल मैसेजेस रिसीव हो गए और हमारा रियूनियन हो गया, सो आप लोग सभी को कॉन्ग्रेचुलेशंस। मैं तो बोलूँगी सभी के रियूनियन हो जाए, जिनका हो गया उसको कॉन्ग्रेचुलेशन, ठीक है। और जिनका नहीं हुआ है सो गाइज आप पेशेंस बनाकर रखिए, कहीं नहीं जाएगा रिश्ता आपका, आपको मिलकर ही रहेगा। जो जितना जल्दी रियूनियन चाहता हो वो उतने जल्दी खुद पर काम करे, क्योंकि आपकी एनर्जीज ही हैं जो आपके पार्टनर्स को आपकी तरफ अट्रैक्ट करती हैं, ठीक है। काफी सारे लोग मुझे पॉजिटिव एनर्जी में दिखाई दे रहे हैं जो अच्छा खासा काम अपने ऊपर कर रहे हैं। आज के दिन में गाइस किसी को अननोन कॉल आई है क्या? ऐसा लग रहा है कि किसी को एक अननोन कॉल आई है और आपको नहीं पता कि वो कॉल किसकी थी, और मुझे ऐसा लगता है कि वो कॉल आपके पार्टनर्स ने किसी और के द्वारा आपको लगवाई थी, ठीक है। तो ये इंसिडेंट जिसके साथ भी हुआ उसको कमेंट्स में लिखना कि ये मैम मेरे साथ हुआ है। ओके गाइस, जिनके पर्सन मैरिड हैं, आई I mean mean, जो भी यहाँ पर मैरिड पर्सन है, हस्बैंड वाइफ हैं और सेपरेशन को फेस कर रहे हैं, उनके लिए मैं बोलना चाहूंगी गाइस कि आपके बीच में जो भी फैमिली इशू है, ठीक है, आपके बीच में जो भी फैमिली इशू है वहाँ पर मुझे ऐसा लग रहा है कि अभी भी आपके पार्टनर्स आपकी फैमिली की तरफ, मतलब अपनी फैमिली की तरफ ज़्यादा झुके हुए हैं, ठीक है। ये जो जितने भी लोग मैरिड कपल्स हैं और जिनके फैमिली इशू है गाइस, उनके लिए मैं स्पेशली बोलना चाहूंगी कि आपके पार्टनर्स अभी भी फैमिली की तरफ झुके हुए हैं। अगर आप मैरिड नहीं भी हो तभी भी आपके पार्टनर्स अभी अपनी फैमिली की तरफ ज़्यादा मुझे झुकाव दिखाई दे रहा है उनका। आज के दिन में आप लोग में से किसी का सर दर्द हुआ, आपके पार्टनर्स का भी हो सकता है ये एनर्जी, ठीक है, वाइस वर्सा भी होती है एनर्जीज। सो जो चीज़ आपसे रेजोनेट नहीं कर रही हो सकता है वो आपके पार्टनर की एनर्जी हो। आप लोगों ने इतनी ज़्यादा ओवर थिंकिंग कर ली या आपके पार्टनर्स ने इतनी ज़्यादा ओवर थिंकिंग कर ली कि काफ़ी हेडेक मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। आपके पार्टनर्स अब कुछ इस तरीके की एनर्जीज में आपको देख रहे हैं गाइस कि अब आप लोग पहले की तरह नहीं रहे, ठीक है। जहां आप पहले आ, काफ़ी ऐसे थे, चेजिंग की एनर्जी में रहते थे, अब आपके पार्टनर्स को ऐसा लग रहा है कि अब आप पहले की तरह नहीं रहे और अगर ये लौट कर आते हैं तो आ, शायद आप माफ़ भी ना करो। इन एनर्जीज में आपके पार्टनर मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। और कुछ लोगों के पार्टनर्स को तो ये भी डाउट है कि पहले की तरह कनेक्शन में वो प्यार, वो रिस्पेक्ट, ठीक है, वो सारी चीज़ें मिलेंगी या नहीं मिलेंगी। ऐसा लग रहा है गाइस कि आपने अपने पार्टनर्स की हजार गलतियां माफ की हैं पास्ट में, ठीक है, लेकिन इस बार आपके पार्टनर्स के मन में मुझे डर दिखाई दे रहा है कि उनको माफ़ी नहीं मिलेगी। आप भले ही माफ़ करने के लिए रेडी हो यहाँ से, लेकिन आपके पार्टनर्स के मन में मुझे इस तरीके का डर दिखाई दे रहा है कि उन्हें ऐसा लग रहा है कि आप माफ़ नहीं करोगे इस पर, जो चाहे हो जाए। रिजेक्शन का डर है ये, फियर ऑफ रिजेक्शन, कि रिजेक्शन ना मिल जाए कहीं। आपकी जो एनर्जीज हैं इस टाइम पीरियड में और जो भी आपका अनकंडीशनल लव है गाइस, वो आपके पार्टनर्स को मजबूर कर रहा है आपकी तरफ आने के लिए, ठीक है। ये अभी भी अगर आपको कॉल मैसेजेस नहीं कर रहे हैं जिनके भी पार्टनर्स, और अगर आप लोग काफ़ी पॉजिटिव हो, ठीक है, तो गाइज आप लोग लिखवा लो मेरे से, बहुत जल्दी आपको कॉल मैसेजेस रिसीव होंगे अगर आप बहुत पॉजिटिव हो और आप पॉजिटिवली अपना सारा काम कर रहे हो तो। यहाँ पर हालांकि कुछ नेगेटिविटी तो है गाइस, कुछ नेगेटिविटी तो है आपके कनेक्शन में। यहाँ पर दोबारा ब्लैक ब्लैक हो गया, सो नेगेटिविटी तो है कनेक्शन में अभी भी, बट गाइस आपको कॉल मैसेजेस तो डेफिनेटली रिसीव हो जाएंगे।
आपके पार्टनर्स ने गाइस जिसको मामूली समझ के औरों की खुशी के लिए छोड़ दिया, अब अब वही आपके पार्टनर्स को अब हीरे की तरह दिखाई दे रहा। बेसिकली आप अब आप अपने पार्टनर्स को हीरे की तरह दिखाई दे रहे हो। उन्हें ऐसा लग रहा है कि छोड़ तो दिया था मैंने औरों की खुशी के लिए, लेकिन अब ये मेरे लिए किसी कोहिनूर के हीरे से कम नहीं है और इसको पाना अब उतना आसान भी नहीं है। ऐसा लग रहा है गाइस कि आप हीरे की तरह चमक रहे हो राइट now. चलिए गाइस हम रीडिंग को यहीं पर स्टॉप करते हैं, लेंगे कुछ मैसेजेस। ये गाइस लेते हैं कुछ मैसेजेस, क्या निकल कर आता है आज की एनर्जीज में। प्लीज एंजल्स गाइड कीजिए मेरे व्यूअर्स के पार्टनर्स की फीलिंग्स आज के दिन में क्या रही। किंग ऑफ वैंड्स, ओहो अट्रैक्शन, देखिए ये आपकी पॉजिटिविटी से अट्रैक्ट हो रहे हैं गाइस, ठीक है। इस टाइम आपके पार्टनर्स आपकी पॉजिटिविटी से अट्रैक्ट हो रहे हैं। ओके, ये आ रहा है चैरियट। मैंने बोला गाइस कि रीयूनियन नजदीक है, रीयूनियन नजदीक है। चैरियट निकल कर आया, कल की रीडिंग में भी चैरियट आया है, आज की रीडिंग में भी चैरियट आया, और दो दो सेम, दो दो दिन सेम एनर्जी निकल कर आई। इट मीन्स बहुत सारे लोगों के रीयूनियन होने वाले हैं। Fear of rejection guys, fear of rejection, डर भी है लेकिन कि रिजेक्ट ना हो जाए। कितना पावरफुल डिसीजन लेके आपकी तरफ बढ़े और आप मना कर दो, आप माफी ना करो। कमिटमेंट, डेफिनेटली आज की रीडिंग पूरी की पूरी रेजोनेट होती है कार्ड्स से। टेन ऑफ सोर्ड्स, कंप्लीशन, कुछ ना कुछ, कुछ ना कोई साइकिल, कोई हार्ड टाइम आपके पार्टनर्स डेफिनेटली एंड कर रहे हैं यहाँ पे। थ्री ऑफ वैंड्स, ओके, यहाँ से हाई प्रीस्टेस। देखिए मैं बताती हूँ, यहाँ पर गाइस पहला कार्ड निकल कर आया है कि आज के दिन में आपके पार्टनर्स आपसे काफी ज्यादा अट्रैक्ट हो रहे थे और अट्रैक्शन का कारण है आपके ऑरा की पॉजिटिविटी, जो आपने इतने लंबे समय से इतना इनर वर्क किया है और अपने आप को पॉजिटिव रखा है। आपके पार्टनर्स आपकी तरफ आने के लिए मजबूर हो रहे हैं, ये कमिटमेंट देने के लिए मजबूर हो रहे हैं। मैं बोल रही थी कि रियूनियन की एनर्जी है गाइस। यहाँ पर चैरियट निकल कर आया, जो क्लियरली दिखा रहे हैं कि आपके पार्टनर एक पावरफुल डिसीजन के लिए रेडी हो रहे हैं और जो <clears throat> काफी अच्छी एनर्जीज में इस समय स्टैंड कर रहे हैं मेरे व्यूअर्स, उनके डेफिनेटली उनका रियूनियन नजदीक है। तो जिन जिन का भी रियूनियन होगा और जिनका हो चुका है पहले उनको कॉन्ग्रेचुलेशंस, और जिनका नहीं हुआ है उनका होने वाला है, ठीक है। टेन ऑफ सोर्ड्स यहाँ दिखा रहे हैं कि कुछ कंप्लीट होने वाला है, किसी दर्द से आजाद आपके पार्टनर्स होने वाले हैं, ठीक है। जो भी दर्द इनको था, जो भी सोर्ड्स इनके शरीर के ऊपर लगी हुई हैं, जिस भी तकलीफ से ये डील कर रहे थे, वो एंड होने वाली है, ठीक है। यहाँ पर टेन नंबर है, कुछ ना कुछ एंड करने वाले हैं आपके पार्टनर्स इस चैरियट एक्शन के साथ। नाइन ऑफ वेंड्स दिखा रहा है कि आपके पार्टनर्स को डर है, किस चीज का डर है? डर है रिजेक्शन का। थ्री ऑफ वेंड्स दिखा रहे हैं कि काफी लंबे समय से वेट कर रहे थे, काफी लंबे समय से वेट कर रहे थे इस स्टैंड के लिए, इस एनर्जी के लिए कि वो एक अपनी पावर में आ पाए और आपके लिए स्टैंड ले पाए। हाई प्रीस्टेस दिखा रहे हैं कि गाइस आपको काफी नॉलेजेबल समझ रहे हैं इस टाइम, और आप इस समय अपने पार्टनर्स के लिए किसी ऐसे पर्सन से कम नहीं हो जिसको काफी नॉलेज है। हाई प्रीस्टेस यहाँ पर आपके पॉजिटिविटी को भी काफी ज्यादा दिखा रहा है गाइस। तो आपकी इन्हीं एनर्जी से अट्रैक्ट हो रहे हैं, आपके इंडिपेंडेंट की एनर्जी जो होता है ना नाइन ऑफ पेंटिकल, कि आप इंडिपेंडेंटली डिसीजन लेते हो, किसी की नहीं सुनते हो, आपको जो अच्छा लगता है वो करते हो, काफी आप अपने आप को बोल्ड दिखाते हो, ठीक है। आप अपनी लाइफ के मालिक खुद हो, सो आपकी इंडिपेंडेंट एनर्जीज से आपके पार्टनर अट्रैक्ट हो रहे हैं और जो इन एनर्जीज में इस समय स्टैंड कर रहे हैं, ठीक है, इन एनर्जीज में है, मतलब अपने ही में, अपने सेल्फ लव में बहुत ज्यादा डूबे हुए हैं, उनके पार्टनर्स बहुत जल्दी बहुत जल्दी आने वाले हैं। देखिए यहाँ से जस्टिस भी है और जजमेंट भी है गाइस। किसी किसी ना किसी की तो डिवाइन टाइमिंग आ गई है यहाँ हंड्रेड परसेंट। तो जिनकी डिवाइन टाइमिंग आ गई, जिनका रीयूनियन आ गया, प्लीज प्लीज कमेंट सेक्शन में लिखिए कि मेरा रीयूनियन हो गया मैम, क्योंकि जजमेंट है, जस्टिस है और चैरियट है। ये मेजर अरकाना और हाई प्रीस्टेस, मेजर अरकाना के कार्ड निकल कर आए हैं आज की रीडिंग में। तो डेफिनेटली आप लोगों के कनेक्शन में आपके पार्टनर्स रिटर्न आ रहे हैं। इस कनेक्शन को जजमेंट मिलते हुए मुझे दिखाई दे रहा है, जस्टिस मिलते हुए दिखाई दे रहा है। So claim this reading guys, miracles can happen any time, है ना, किसी भी समय चमत्कार हो सकते हैं। सो, आपको नहीं पता होगा, आप सो रहे होगे, जाग रहे होगे, कुछ भी कर रहे होगे, कब मिरेकल हो जाएगा आपको नहीं पता होगा, ठीक है। आज मैं इस डेक से एक कार्ड निकालना चाहूंगी, कौन सी एनर्जी रिपीट होती है, ठीक है गाइस।
प्लीज एंजल्स, क्या मेजर होने वाला है? सिर्फ एक कार्ड दे दीजिए, काफी सारे हैं ये तो। ओनली वन कार्ड। ओके, देखते हैं। सॉलिट्यूड, तो यहाँ पर भी आपके पार्टनर्स मुझे अकेले ही दिखाई दे रहे हैं गाइस, ठीक है। तो यानी ये तो सही है कि आपके पार्टनर्स अभी अकेले हैं, लेकिन यहाँ से डेस्टिनी का कार्ड निकल कर आया है, सो ऐसा लग रहा है कि गुड लक आपके फेवर में है गाइस इस टाइम। बहुत सारे लोग का रियूनियन मुझे दिखाई दे रहा है, गुड लक आपके फेवर में है, डेस्टिनी का कार्ड निकल कर आया है। चलिए यहाँ से देखते हैं क्या आता है। यिन एंड यांग, ट्विन फ्लेम्स का रीयूनियन, ट्विन फ्लेम्स का रीयूनियन, आपके पार्टनर्स की inner feminine and masculine energy balance होती हुई दिखाई दे रही। जिन जिन जो जो भी ट्विन फ्लेम कनेक्शन में है गाइस, उनका रियूनियन दिखाई दे रहा है। यहाँ मुझे बहुत बड़े जजमेंट के साथ पार्टनर रिटर्न्स आ रहे हैं, मतलब पार्टनर्स रिटर्न आ रहे हैं, ठीक है। सो रेडी रहिए गाइस आप इस चीज के लिए। ये है आपकी रीडिंग, आई होप आपको ये रीडिंग पसंद आई हो। अगर आपको रीडिंग पसंद आई तो मेरे चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए एंड थैंक यू गाइस।